काकी का संदूक। इस कहानी की लेखिका हैं Jaya sharma. मंझली काकी की 13वीं पर आज पूरा परिवार एकत्र हुआ था। उनके निधन से किसी को कुछ दुख नहीं था। वह परिवार की एक उपेक्षित बुजुर्ग थी। मंझली काकी निसंतान थी, लेकिन संयुक्त परिवार में रहते हुए उन्हें कभी भी संतान न होने की कमी खली नहीं। वह अपने देवर जेठ के बच्चों को अपना ही मानती थी। मंझली काकी के पति उच्च पद पर थे, इसलिए उनके रहते उन्हें धन की कभी कमी नहीं रही। लेकिन काका के निधन के बाद काकी की स्थिति बिगड़ती चली गई। कोई उनकी जिम्मेदारी उठाने को तैयार नहीं हुआ। बेचारी काकी फुटबॉल की तरह कभी इस घर तो कभी उस घर डोलती रहती थी। आज सबकी उपस्थिति में मंझली काकी का संदूक खुलने वाला था। इस संदूक में काकी अपनी जमा पूंजी रखती थी। परिवार के सभी लोग उस संदूक के खुलने का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। कुछ लोग जोड़ बाकी में लगे थे कि अंदर से कितना नगद व कितना सोना निकलेगा, और उनमें से कुछ लोग तो काकी पर किए गए खर्चों का बही खाता लेकर बैठे थे ताकि संदूक खुलते ही पाई पाई वसूली जा सके। अंत में जब संदूक खोला गया तो उसमें से काकी के कुछ पुराने कपड़े और एक तस्वीर मिली जिसमें पूरे परिवार के सदस्य थे। उस तस्वीर के पीछे लिखा था, मेरे जीवन की जमा पूंजी मेरा परिवार, खुश रहे आबाद रहे। ये देखकर सभी की आंखों से अश्रुधारा बहने लगी।
अरे दो दिन का ये मेला है, खेला फिर उठ जाना है, आना है जाना।